नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। महज कुछ घंटों की बारिश ने पूरे पटना को जलमग्न कर दिया है। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि किस तरह से सरकार के दावे भी इसी पानी की तरह बहती हुई नजर आ रही है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हर साल यही दावा करते हैं कि इस वर्ष जल जमाव की स्थिति देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन इसके बावजूद तस्वीरें कुछ और ही बयां करती है। आप इन तस्वीरों में देखिए कि किस तरह से डिप्टी सीएम रेणु देवी का घर भी पूरी तरह से डूब चुका है। इतना ही नहीं, जितने भी सरकारी कार्यालय है वे सभी इस बारिश के पानी में एक बार फिर से डूब चुके हैं। पिछले बार भी हमने आपको तस्वीरें दिखाई थी, पिछली बार भी हमने आपको तस्वीरें दिखाई थी जब बिहार विधानमंडल पूरी तरह से डूब गया था, और अब एक बार फिर से महज कुछ घंटों की बारिश ने ही एक बार फिर से सभी कार्यालय को डुबा दिया है। आपको बता दें कि लगातार सरकार ये दावा करती है कि इस बार ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा, इस बार लोग बारिश के पानी से परेशान नहीं होंगे, लेकिन इसके बावजूद हर साल तस्वीरें ऐसी ही निकलकर सामने आती है। आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि किस तरह से डिप्टी सीएम रेणु देवी का घर भी पूरी तरह से डूब चुका है। इतना ही नहीं, अगर सरकारी कार्यालय की बात करें या फिर पटना के अलग-अलग जगहों की बात करें तो हर जगह जल जमाव देखने को मिल रहा है। हालांकि जल निकासी की व्यवस्था बाद में सरकार की तरफ से की जाती है, लेकिन जो दावे किए जाते हैं कि जल जमाव ही नहीं होगा, ऐसे दावे में सरकार पूरी तरह से विफल साबित हुई है। ये दावे और वादे सिर्फ और सिर्फ फाइलों में ही सिमट कर रह जाते हैं। हम आपको इस पूरे वीडियो के साथ छोड़े जाते हैं और आप खुद देखिए कि किस तरह से राजधानी पटना इस वक्त बारिश के पानी में डूब चुका है।